Uparwala Dekh Raha Hain टीवी इतिहास का सबसे अनोखा और अलबेला शो है। इस शो में कोई एंकर नहीं है और बिना किसी रोक टोक हर मेहमान को अपनी पूरी बात कहने का मौका मिलेगा। मेहमानों को अपनी बात रखने के लिए हमने एक खास chat room बनाया है। इस शो में हमने 18 कैमरों का इस्तेमाल किया है ताकि बातचीत का हर पहलू आप तक सीधे सीधे पहुंचा सकें। हमारे आज के मेहमान हैं चेतन चौहान, पूर्व cricketer, vice president DDCA। Kirti Azad, पूर्व क्रिकेटर, सांसद बीजेपी। मदन लाल, पूर्व क्रिकेटर। मोहम्मद अजहरुद्दीन, पूर्व कप्तान। मनीष तिवारी, नेता कांग्रेस। प्रभात झा, नेता BJP। Lieutenant general retired Shankar Prasad, रक्षा विशेषज्ञ।
लकड़ी का है ना फ्लोर, लकड़ी का है।
ये किस लिए है बत्ती? ये लाल बत्ती किस लिए?
ये टाइम वाइम का होगा कुछ? आओ,
क्या हाल है? शेक हैंड कर रहे हैं पहले। ये क्या है भाई, बड़ी जोर से बज रहा है।
हाँ, बहुत जोर से बज रहा है। Uparwala Dekh Raha Hain.
तो मदीबा कैसे हैं आप? ट्रैवल कर रहे हैं ज़्यादा?
बहुत ज़्यादा यार, मध्य प्रदेश।
नहीं, वहाँ तो अच्छा हो गया।
हाँ, उनके साथ होता है। मेरे को 7-8 दिन जाना पड़ता है।
तो प्रोफेशन उन्होंने अच्छा किया हुआ है। अच्छा किया प्रोफेशन।
अच्छा किया, बहुत अच्छा।
Hello
Excellency,
क्या हो रहा है sir?
Hello, how are you brother?
How are you?
Good,
good to see you. Hi. Hi.
बैठे sir.
Last time we did this program, we followed a slight protocol.
अच्छा।
And the protocol was that we went clockwise and did not interrupt each other while the other person was speaking.
अच्छा।
हुजूर हुजूर, आओ बैठे।
अब सुबह फर्स्ट आपको ला ली सर।
हाँ, वो सीनियरिटी से चल रहा है ना।
All that you talk while you're sitting here is also recorded.
Is it so? <laughs> तो जबान संभाल के। और भी कोई आने वाले क्या?
हाँ, हेलो, नमस्कार
ठीक है, एकदम बढ़िया। General, good evening.
Hello, hi Kirti, how are you? Nice to have at least some support from the modern school. Huh?
Oh, sir.
Hi, how are you? Nice to see you.
Nice to see you.
आपसे तो मिल लिया जी, आपसे तो मुलाकात हो गई। हेलो जी।
हाँ बोल दो।
Live conversation, but it didn't.
आज का मुद्दा, क्या भारत को पाकिस्तान से क्रिकेट खेलना चाहिए? चर्चा शुरू की जाए।
कहाँ से होगी शुरू?
सर करिए, आप शुरू करिए।
आप आपसे शुरू करते हैं ना।
नहीं, क्रिकेट कप्तान रहे हैं आप।
कप्तान रहे हैं भारतीय टीम
देखिए सर, मेरा तो ख्याल है कि क्रिकेट को और पॉलिटिक्स को बिल्कुल अलग रखना चाहिए जहाँ तक कि मैं सोचता हूँ, क्योंकि जैसा कि हमने बीच में जो मुद्दे चल रहे थे, जो भी प्रॉब्लम्स हो रही, जैसे आपने पाकिस्तान और इंडिया के ख़िलाफ़ जो प्रॉब्लम्स हो रही उसको, वो तो ठीक है, बात हर बार वो बातचीत से ठीक हो सकती है, बट लेकिन क्रिकेट अगर आप खेलना चाह रहे हैं तो जैसा कि अब जो टूर जो हो रहा है तो मैं श्रीलंका में खेलने की क्या ज़रूरत है मुझे पता नहीं सर, क्योंकि तो अगर इंडिया में तो हम इंडिया में खेलें सर, हम मौका दे रहे पाकिस्तान को फिर से आगे खेलने का, खेलने की भी अगर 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 आप ऐसा अगर खेलना चाह रहे
क्या है जरूरत क्या है? 26/11 के जब हमले हुए, आतंकवादी हमले मुंबई में, उस समय भी ये बात की गई थी, terror and talks don't go together. उस समय तो इनकी सरकार थी।
वो तो ठीक है,
ठीक है। नहीं, मेरी बात सुन लीजिए आप, हम खिलाड़ी हैं, पॉलिटिशियंस हैं, बिजनेसमैन हैं, XYZ हैं, पहले हिंदुस्तानी हैं।
नहीं, वो तो 100%
ठीक। वो जवान जो सीमाओं पर बैठा हुआ, जिसके सर काट दिए जाते हैं, आतंकवाद को एक्सपोर्ट पाकिस्तान से हमारे यहाँ किया जाता है, मासूम लोगों को मारा जाता है, उसके बाद किस प्रकार का खेल और किस प्रकार की तालियां और किस प्रकार की हंसी खुशी।
फिर तो अगर आप जो ये करें फिर तो वर्ल्ड कप मैच भी नहीं खेलना चाहिए था। वर्ल्ड कप मैच क्यों खेलना? कोई भी मैच नहीं खेलना चाहिए।
वो तो
फिर जो 2012 आईसीसी रहो, बीसीसी रहो, कुछ भी रहे, तो खेलना ही नहीं चाहिए।
अभी जो आपने कहा ना,
जहाँ तक कि मेरा ये मानना है कि सर अगर आप खेलें तो पूरा ही नहीं खेलना चाहिए। यहाँ पे 2012 में जो सीरीज हुई थी
जिसको खेलना खेले, नहीं खेलना ना खेले।
जहाँ तक ये मेरा
कीर्ति जी, मैं एक बात कहना चाहता हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि क्रिकेट खेलें या ना खेलें, या गुलाम अली साहब को गाने दिया जाए या ना गाने दिया जाए। हमें ये देखना है कि पाकिस्तान के साथ हमारी प्रॉब्लम क्या है। पाकिस्तान के साथ हमारी प्रॉब्लम है terrorism, insurgency, keeping line of control active, all the time putting these unnecessary problems for India by beheading our soldiers.
correct, correct,
इन सब चीज़ को क्या क्रिकेट खेलने से या ना खेलने से ये बंद हो जाएगा?
यही मैं भी कहना चाहता हूँ।
तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपसे कि एक सेकंड के लिए क्रिकेट को ज़रा इधर कर दीजिए और पाकिस्तान से ये देखिए कि हमारी परेशानी क्या है। हमें इस समय टेररिज्म को अटैक करके क्रिकेट को एक दफ़ा छोड़ दीजिए। अभी देखिए 2 साल पहले भी ये वाद विवाद शुरू हुआ था, फिर क्रिकेट हुई। उसके पहले भी कल परसों सौरभ गंगुली साहब टेलीविज़न पे थे, 89 में उनको निमंत्रण था क्रिकेट खेलने के लिए पाकिस्तान से, वो नहीं, कैंसिल हो गया, सरकार ने उस समय कैंसिल कर दिया। तो हर दफ़ा इसका वाद विवाद होता है, हर 2 साल के बाद जब भी इस ये चर्चा होती है पाकिस्तान और इंडिया की, यही बात होती है खेलें ना खेलें, आखिर में खेलते हैं फिर या नहीं खेल।
अभी अजरुद्दीन साहब ने, एक मिनट, अजरुद्दीन साहब ने जो कहा कि राजनीति, मेरा मानना है कि कंट्री के कुछ मामले ऐसे हैं जिसमें राजनीति कभी नहीं होती है। आपको तय करना पड़ेगा कि देश बड़ा कि क्रिकेट बड़ा।
इसमें तो कोई दो राय हो ही नहीं सकती।
क्रिकेट के लिए एक मिनट, एक मिनट जैन साहब, नहीं, फिर अब ये क्रिकेट के लिए देश के, आप देश के लिए क्रिकेट खेलते हैं कि क्रिकेट के लिए देश को दांव पे लगाएंगे, ये तय करना पड़ेगा।
नहीं, देश बड़ा और क्रिकेट बड़ा में दो राय हो ही नहीं सकती। नहीं, ये तो डिस्कशन हो ही नहीं सकती, ये तो डिस्कशन का पॉइंट ही नहीं है।
अगर आप ये तय करेंगे, इसलिए आपने जो बात कही, ये देश आज, इसलिए इस बात को समझना पड़ेगा।
देश से बड़ी चीज तो कोई है ही नहीं। यहाँ कोई व्यक्ति ऐसा नहीं बैठा होगा जो ये कह दे कि जी कि देश से बड़ा कुछ है।
नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन ये तय करना पड़ेगा आपको। आज किसी गवर्नमेंट कांग्रेस की भी थी उसी समय, अभी कृति जी ने कहा कि उसी समय, नहीं नहीं, एक मिनट सुनिए ना पूरी बात, नहीं आप मेरे पूरी बात तो सुनिए ना।
देखिए देश की सैक्रिफाइस कुछ ही साल पहले नहीं, उनके प्रधानमंत्री को हमने निमंत्रित किया यहाँ क्रिकेट देखने के लिए मोहाली में।
उसी समय कहा गया था कि टॉक और टेररिज्म एक साथ नहीं चलेगा। क्यों कहा गया ये बात? हमें समझना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि क्रिकेट हम, आप यहां पिच पर तो क्रिकेट खेलेंगे और कंट्री को सरहद पे दाव पे लगाएंगे, ये दो चीजें नहीं चलती हैं।
देखिए मैं पॉलिटिकल debate में नहीं पड़ना चाहता।
इसलिए आपको रास्ता तय करना पड़ेगा। मैं पॉलिटिकल debate में नहीं हूं, मैं देश के कारण बात कर रहा हूं।
जब ये कहा कि terror and talks won't go together, that was pre election.
और आप भी, मैं भी, हम सब लोग जिम्मेदार हैं कि पहले देश या क्रिकेट, ये तय कर लीजिए।
अवश्य देश, अवश्य देश,
नहीं, देखिए मेरे विचार में जो है कि जब भी कभी ये क्रिकेट का मुद्दा आता है तो डिप्लोमेसी चलती है यहाँ पे। हमें क्यों नहीं खेलना चाहिए? क्या आपके हालत सुधरे हैं 2-3 महीने से, या तो 47 से लेके अभी तक हमारे हालात बिल्कुल नहीं सुधरे इनके साथ। हमने बाद उसके बाद खराब हुए हैं, उसके बाद भी हमने उनसे सीरीज खेली है, मैंने 2 सीरीज खुद खेली है वहाँ पे, सब कुछ हुआ।
बल्कि खराब हुए हैं।
आपके सिंगर यहाँ पे आ रहे हैं, आपकी अमन यात्रा चल रही है, आपका सब कुछ चल इधर हो रहा है। पर मेरे विचार में जब आप क्रिकेट की बात होती है, इंडिया पाकिस्तान की बात होती है, तो आपके डिप्लोमेसी या पॉलिटिक्स चलनी शुरू हो जाती है।
अरे आप देखिए, हमारे प्रधानमंत्री ने पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को निमंत्रित किया क्रिकेट मैच देखने के लिए मोहाली में।
मैं मानता हूं कि देश बड़ा, देखिए मेरी बात सुनिए, मेरी एक बात, पहले मेरी बात सुन लीजिए एक, कि देश बड़ा है, इसमें कोई दो राय नहीं, मैं उसमें डिस्कशन करना भी नहीं चाहता। पर क्रिकेट के लिए मैं मेरे विचार में या तो फिर आप ऐसे करिए, सिंगर जो उनका आना जाना है वो सब उनका हुक्का पानी सारा बार बंद कर दीजिए कि आई ना इधर।
सब कुछ उनका खत्म करिए।
कुछ
मैं तो as a simple man, as a cricketer बोल रहा हूँ, not a politician बोल रहा हूँ।
ही साल पहले उनके प्रधानमंत्री को मोहाली में निमंत्रित किया गया क्रिकेट मैच देखने के लिए, और उनके प्रधानमंत्री आए यहाँ।
और अब देखिए एक और बात है, अब हमारे लोग क्यों माने वहां भी श्रीलंका जाके सीरीज खेले, क्यों माने?
हाँ
और दूसरी बात है, ये किसने डिसाइड किया? ये दोनों प्रधानमंत्री जी ही डिसाइड कर रहे हैं कि मैचेस होने चाहिए, उनके बगैर तो एक स्टेप नहीं लिया जा सकता आगे। और ये और क्यों नहीं गवर्नमेंट, जो भी गवर्नमेंट है, मैं नहीं, चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, क्यों नहीं आप स्ट्रॉन्ग डिसीजन ले लेते कि हम नहीं खेलेंगे, खत्म हो गई हमारी बात। Let's take a decision, that's what I believe.
अभी तक की जानकारी Madan Lal ji, अभी तक की जानकारी, अभी तक
मुझे आप एक चीज ये बताइए, एक मिनट, ये तो पीसीबी और बीसीसीआई ने बात की है, ये
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ।
गवर्नमेंट ने नहीं की,
गवर्नमेंट ने तो कोई बात नहीं की।
नहीं देखिए, उन्होंने कह दिया कि सीरीज होगी, तो हाँ, तो ऐसा बात
अरे मुझे उसके गवर्नमेंट से क्या मतलब,
फॉरेन मिनिस्ट्री और होम मिनिस्ट्री ने कुछ नहीं कहा अभी।
बड़ी कैसे आ गई?
मुझे उसकी गवर्नमेंट से क्या मतलब? वो पाकिस्तान जो मेरे देश में आतंक फैला रहा है, आज ही अखबारों में आया सुबह कि वहां पे 30 खूंखार आतंकवादियों को आईएसआई वहां के 3 आतंकवादी संगठन के साथ मिलकर के यहां भेजकर बुरी तरीके से यहां पर तहस नहस करना चाहता है।
तो फिर मेरा जो कीर्ति, जो मेरा कहना है, मेरे मेरे विचार में क्यों नहीं बाकी चीजें बंद करते?
और एक तरफ आप क्रिकेट की बात करते हैं, 2008, सुनिए सुनिए, देखिए मैं एक खिलाड़ी नहीं हूं, मैं पहले एक भारतीय हूं, और इसलिए मेरे जवान जिनके सर काटे गए, जो मासूम लोग मारे गए, आज तक उनको तो न्याय नहीं मिला।
हम भी भारतीय हैं, हम भारतीय।
सारे जितने भी प्रमाण चाहिए वो प्रमाण पाकिस्तान को दिए गए, आज तक उसने पूरा नहीं किया। जो आदमी बेगुनाह लोग 166 जो मुंबई अटैक में मारे गए, आज तक उनको न्याय नहीं मिला। और वह डिप्लोमेसी की बात करते हैं, क्रिकेट की बात करते हैं। कौन से क्रिकेट की बात? वो लोग यहां पर आते रहे, bleed India through 1000 cuts, वही करते रहो।
आपने देखिए कीर्ति, आपने बंद क्यों नहीं करवा लिया?
नहीं कीर्ति
फिर वही बात।
दिलीप
आप कर दिए
जी,
चौहान जी,
टेररिज्म बंद करा लीजिए ना।
देखिए हज़रत, इसमें देखिए, इसमें आपको जो एक आपको होलिस्टिक व्यू लेना पड़ेगा।
आपकी क्या राय है?
पहली बात ये, मदन की बात बिल्कुल ठीक है कि क्या 1947 से हमने क्रिकेट खेली ना खेले कुछ भी हो गया, क्या चीज़ें सुधर गई? वैसे के वैसी चीज़ें हैं। अब आ जाती है आतंकवादी अगर इकट्ठा हो रहे हैं, फौज है वहाँ पे बॉर्डर पे, बीएसएफ है, फौज है। हम कह रहे हैं ना कि बिल्कुल अपना घर बिल्कुल मजबूत रखिए, पड़ोसी कुछ कर रहा है ना, पड़ोसी वो करने दिए, हम अपने आप मजबूत करें, बिल्कुल कड़ी से कड़ी कार्रवाई करिए ना उनके खिलाफ, मारो ना उनको, उनको वो तो मरने के लिए आ रहे हैं तो हमें मार देना चाहिए। हम 7-8 महीने, साल भर, 2 साल, 3 साल जो है किसी को जेल में क्यों डाल के रख रहे हैं, वो तो मरने के लिए आ रहे हैं, तुम मार दे। लेकिन जहाँ तक आ जाता है खेल, खेल एक अलग चीज़ हो गई, बहुत अलग चीज़ हो गई है। और ये बात बिल्कुल ठीक है कि आपको कांटेक्ट बंद करना है तो सब कांटेक्ट बंद करो, फिर आपने बस भी बंद कर देनी चाहिए, फिर आपने ट्रेन भी बंद कर देनी चाहिए, फिर आपने व्यापार भी बंद कर देना चाहिए, फिर बिल्कुल ही अलग थलग कर देना चाहिए। देखिए हमको ये देखना है सकारात्मक लोग कहाँ कहाँ हैं। पाकिस्तान में भी सकारात्मक लोग हैं, ऐसा नहीं कि एवरी पाकिस्तानी हेट्स इंडिया, नहीं, ऐसा नहीं है। उसी तरीके से every Indian does not hate Pakistani. इसी हमको ये देखना है कि क्या मैसेज देखना है। आप क्रिकेट खेलो या कोई भी और करो, पीपल टू पीपल कांटेक्ट जो है ना वो चलते रहना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। चाहे वो क्रिकेट के माध्यम से चले या फिर कोई आप क्या ना कला के माध्यम से चले या फिर किसी और के माध्यम से चले, वो आपने थोड़ा थोड़ा चलते रहना चाहिए। आप बिल्कुल अलग थलग किसी को कर दोगे ना, बिल्कुल जैसे जेल में डाल के आपने अलग कर दिया, तो that man can become more violent और फिर वो बोलेगा यार क्या।
इससे ज़्यादा वायलेंस और क्या हो सकती है साहब।
<clears throat> मैं कीर्ति जी 2 मिनट <clears throat> अगर ले लूँ। देखिए, <clears throat> बुनियादी बात यह है कि आपकी पाकिस्तान के प्रति नीति क्या है और उस परिप्रेक्ष्य में आपको क्रिकेट को देखने की जरूरत है। जब तक आतंकवाद बंद नहीं होता, पाकिस्तान प्रोत्साहित आतंकवाद बंद नहीं होता, तो फिर क्रिकेट के साथ साथ चाहे वो बस हो, चाहे वो आपके रेल के क्रॉसिंग्स हो, चाहे बाकी चीजें हो, फिर सबके ऊपर रोक लगाने की जरूरत है। एक नीति इस मुल्क को तय करनी चाहिए।
आपसे मैं
एक चीज मैं कह सकता हूँ,
नहीं, मैं मनीष जी से सहमत हूं।
100%, एक मिनट, आपकी एक बात का, एक इनकी बात का जवाब देना चाह रहा था।
नहीं नहीं,
आपकी बात से मैं 100% सहमत हूँ। हमारी नेशनल स्ट्रैटेजी नहीं बन पा रही है बहुत सालों से। आपके पास कई एक मिनिस्ट्रीज़ हैं जो हर एक सब्जेक्ट को देखती हैं। आपके पास फॉरेन मिनिस्ट्री है जो डिप्लोमेसी को देखती है, उसमें आपकी आज तक काफ़ी पोजीशन वर्ल्ड के अंदर अच्छी है। आपकी डिफेंस मिनिस्ट्री है, it's a powerful ministry. आपके पास इकोनॉमिक मिनिस्ट्री है, you are a powerful economic country. इन सब ताकतों को मिला के अगर हम एक रणनीति बनाते हैं, जिस तरह से तिवारी साहब ने कहा कि we have to decide which way are we going. The unfortunate part is that we have not got a consistent policy to deal with Pakistan. अब वहां से कोई दो आतंकवाद के हमले होंगे तो यहां से हम थोड़ा सा फायर कर देंगे। This is not the way to strike it. Like, look at America. America has decided to go and bring Osama bin Laden dead or alive. Can India not bring Dawood Ibrahim dead or alive? Let us give this task. And whoever is to be given this task,
पर जनरल साहब, उसके साथ साथ अमेरिका उनके साथ बातचीत भी करता रहता
नहीं, उसके पहले तो आपको करता
बिल्कुल करे,
है, उनको हथियार भी देता रहता है,
नहीं, लेकिन हमको
बातचीत करते रहिए,
अफगानिस्तान में उनकी मदद भी लेता रहता है। तो इसलिए या तो आप
तय करना पड़ेगा।
अब बातचीत करते रहिए।
नुएंस जो है पॉलिसी में
नहीं, ये किसी पार्टी या सरकार की बात नहीं है, ये पूरे देश को तय करना
There is no problem in बातचीत, देश की बात है।
देखिए, वास्तविकता ये है, अगर हम माने ना माने, जैसे हमारे लिए आतंकवाद प्राथमिकता है, वैसे ही पाकिस्तान कहता है उसके लिए कश्मीर प्राथमिकता है।
पड़ेगा। प्राथमिक
अगर बातचीत होगी, और इसीलिए जो कंपोजिट डायलॉग का दायरा बना था उसमें कश्मीर, आतंकवाद, सर क्रीक, सियाचिन, पानी, सारे मुद्दों को रखा गया था कि सब मुद्दों पे इकट्ठी बातचीत हो।
रखा गया था।
अगर हम ये चाहेंगे कि सिर्फ आतंकवाद पे बातचीत हो तो पाकिस्तान इसके ऊपर तैयार नहीं होगा। और अगर आप ये चाहते हैं कि जब तक आतंकवाद खत्म नहीं होता या पाकिस्तान प्रोत्साहित आतंकवाद खत्म नहीं होता तो बातचीत नहीं होनी चाहिए, तो मुल्क को दलगत राजनीति से ऊपर उठकर इसके ऊपर तय कर लेना चाहिए।
ऊपर उठकर
आपने नीति की बात की, सवाल दिक्कत सरकार की नहीं है, अब इनकी सरकार है, इनकी सरकार में भी CCS है, तो जब वित्त मंत्री है, रक्षा मंत्री है, प्रधानमंत्री है, विदेश मंत्री है, वो सब बैठ के तय कर लेते हैं। पर जब वो एक नीति तय करते हैं तो विपक्ष उससे इत्तेफाक नहीं रखता। जब हम नीति तय करते थे ये इत्तेफाक नहीं रखते थे, अब ये नीति तय करते हैं हम इत्तेफाक नहीं रखते। तो इसलिए एक
सबको इत्तेफाक रखना पड़ेगा।
अबाउट
मल्टी पार्टीजन कंसेंसस बनाने की जरूरत है कि मीडियम टर्म में पाकिस्तान के प्रति आपकी
बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं, एक बात और मेरे
नीति क्या होनी चाहिए।
आपका क्या
को,
Absolutely correct. Nobody can question this policy.
रवैया होगा, आप कैसे रहेंगे, आखिर Pakistan से आप कैसे डील करेंगे, ये आपको एक नीतिगत तय करना पड़ेगा और ये सत्ता और विपक्ष से ऊपर उठ के करना पड़ेगा।
This has to be a national policy.
नहीं, वही बात तो सब कह रहे हैं।
ये नहीं कोई कह रहा बातचीत बंद कीजिए, बातचीत कर चलने दीजिए, लेकिन और भी बहुत सारे हरकतें हैं।
आज टेररिज्म को इंटरनेशनल फोरम पर प्रधानमंत्री लेके जा रहे हैं। हमको ये जो हम सब लोग बैठे हुए हैं ये यही बात कर रहे हैं कि अल्टीमेटली आपको नीतिगत तय करना पड़ेगा।
मैं एक नई बात और आपको ज़रा छोटी सी बता दूं। पाकिस्तान के अंदर बड़ी भारी प्रॉब्लम यह है कि उनके यहाँ दो किस्म की सरकारें हैं। एक उनकी पॉलिटिकली डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट है और एक उनके मिलिट्री के चीफ है। अमेरिका मिलिट्री के चीफ से बात करता है। उनका मिलिट्री चीफ अभी अमेरिका गया था, practically as a person representing his country, as the head of his country, और उसने न्यूक्लियर की बातें की अमेरिका में जाके कि साहब मैं मोबाइल न्यूक्लियर वेपन बनाना चाहता हूँ, इस किस्म की बातें अभी होकर के आई है पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ। और उनके लोग।
एक जरूरी सूचना, हमारा आज का मुद्दा है, क्या भारत को पाकिस्तान से क्रिकेट खेलना चाहिए? हम अपने सम्मानित मेहमानों को इससे जुड़े कुछ बयान सुनाना चाहेंगे।
बीसीसीआई ने, जो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है, उसने पीसीबी से बातचीत करके श्रीलंका में दोनों देशों ने कहा कि हम खेल सकते हैं, दिसंबर महीने में खेल सकते हैं, और दोनों देश के बोर्ड्स, क्रिकेट बोर्ड अपने अपने देशों से पॉलिटिकल क्लियरेंस मांगेंगे ताकि उनके खिलाड़ियों को वहां पर जाने की अनुमति दी जाए।
कोई भी जो स्पोर्ट्स है वो दो फ्रेंडली नेशंस में हमेशा होता है। क्या किसी को लगता है कि पाकिस्तान हमारा मित्र है? निहायत नहीं शर्मनाक बात है जो इस मुद्दे को उठाया गया है।
मुझे लगता है कि जब तक पाकिस्तान आतंकी हरकतों को नहीं छोड़ता तब तक किसी भी तरह की वार्ता करना या क्रिकेट खेलना मुझे व्यक्तिगत रूप से उचित नहीं लगता।
Not know yet यार, अभी तो ऑफिशियली अनाउंस होने दें, फिर देखते हैं।
सर, अगर ऐसा होता है तो क्या welcome करेंगे इसको?
यार ऑब्वियसली गवर्नमेंट अगर डिसाइड कर लेंगे तो welcome ही।
ये धक्का लग रहा है इस चीज़ से कि उनको नहीं देना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान ही जो है वहाँ कश्मीर में इस तरीके का आतंकवाद फैला रहा है। रोड टेररिस्ट आ रहे हैं, मार रहे हैं लोग, बेगुनाह लोग मारे जा रहे हैं। अभी भी हाल ही में कोई मेजर, अभी वो बंदा भी शहीद हुआ है। तो शहीद परिवार के लिए ये आघात है कि उनको ये अनुमति दे के एक उनको ये दर्द और कुरेद रहे हैं उनको ये कह के कि इंडिया पाकिस्तान का मैच होना चाहिए, ये होना चाहिए।
चेतन चौहान जी, आप कुछ कह रहे थे।
देखिए, मेरा कहना यह है कि ये बात अगर सीरीज़ की है, शंकर कर, ये इतनी आगे बढ़ क्यों रही है?
जी चेतन जी, आप बोल रहे हैं,
क्योंकि चाहे अनुराग ठाकुर हों या फिर माननीय शरद पवार जी हों, ये सब क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अंदर पॉलिटिशियंस हैं। तो मेरे ख्याल से तो अगर कोई मैसेज नहीं है, इंडिकेशन नहीं है, तो ये लोग इतना आगे नहीं बढ़ते। मैं तो समझता हूँ कि यहीं के वहीं जहाँ जैसी शुरुआत हुई वहीं पे रोक देना चाहिए कि नहीं नहीं, अब इतना आगे क्यों बढ़ रही है, बीसीसीआई भी इतना आगे क्यों बढ़ रही है, या पीसीबी भी इतना आगे क्यों बढ़ रही है कि श्रृंखला हो रही है और फिर ये भी हो रहा है कि भाई श्रीलंका में करा रहे हैं हम, और हम लोग तो चर्चा करते रहते हैं कि श्रीलंका में क्यों हो रही है, हो रही है तो इंडिया के अंदर हो, भारत के अंदर हो, ज़रा थोड़ा सा क्रिकेट देखने वालों को भी मज़ा आएगा, तीसरे देश में किसी को कोई पता भी नहीं आएगा। तो वहीं के वहीं रुक जाना चाहिए, इतना आगे बढ़ना ही नहीं चाहिए कई जगह।
उसमें
और ये मैं मानता हूँ कि गवर्नमेंट ने अभी तक हाँ नहीं कहा है, गवर्नमेंट ने कोई इंडिकेशन नहीं दिया, but at the same time, लेकिन ये भी एट the same time आगे इतनी भी बात नहीं बढ़ने देनी चाहिए ना कि
कोई इंडिकेशन नहीं दिया।
देखिए,
बात ऐसे कितनी बढ़ गई आगे।
आप क्यों क्यों। हाँ।
मेरा एक बात कहना है, हम लोग पार्लियामेंट बैठे हैं और हम में से ही कोई बीसीसीआई में है। जब आप दो टोपियां पहनते हैं ना तो सिग्नल ही गलत जाता है। आप अगर अपने क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं तो लोग की भावनाओं का प्रतिनिधित्व आप पार्लियामेंट में करते हैं और समस्याओं को उठाते हैं। पहले आपने ये कहा कि पहले से हम खेलते रहे, अब तक नहीं खेलते रहे। 2008 तक में हमने किसी भी टेररिस्ट को जिंदा नहीं पकड़ा था, 26/11 तक आपको ध्यान होगा। और इसलिए पाकिस्तान बार बार हम लोगों से भाग जाया करता था, ये कहते हुए कि साहब वो तो वहीं के लोग हैं और हिंदुस्तान के लोग जान करके बिठा रहे हैं, जब हमने कसब को पकड़ा था। अब जब हमारे जैसे राजनीतिक लोग जो हमारे बीच में से बोर्ड में भी हैं और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स भी हैं, वो भ्रमित करते हैं, या तो पहले जाके सरकार से बात कर लें कि भाई मैच होगा या नहीं होगा, अगर आप करेंगे तो हम आगे बात करें।
हाँ,
लेकिन यह अपने आप को ऊपर समझते हैं देश के कानून से। या तो पहले अगर बात कर ली होती सरकार से और सरकार ने कहा होता हाँ ठीक है आप जाइए हम बात करेंगे आप सीरीज के लिए, तो मुझे समझ में भी बात आती है। इसलिए मैं केवल यह कहूंगा कि लोगों को दिग्भ्रमित ना करें दो टोपियां पहनकर। अगर बीसीसीआई में रहना है तो पार्लियामेंट छोड़ दें, पार्लियामेंट में रहना है तो बीसीसीआई छोड़ दें। अब उसी कारण से आज देखिए लोधा कमेटी बैठी हुई है और डीडीसीए में जस्टिस मुदगिल कमेटी बैठ गई है।
नहीं कीर्ति, मैं
<laughs> आप लोग को ठीक कर रही है।
से कम हो जाए।
कीर्ति, अब मैं आपसे बात
मदनलाल जी, मैं एक मिनट, चलो मान लिया कि हम क्रिकेट खेलने के लिए तैयार हो गए, एक मिनट के लिए मान लिया कि हमारी सरकार ने मंजूरी दे भी दी, इससे निकलेगा क्या? भारत को जो उसकी प्राथमिकताएं हैं, भारत के सामने जो चुनौतियां हैं, उन चुनौतियों को हल करने में या कम करने में ये जो श्रीलंका में सीरीज होगी वो किस तरह से काम आएगी, इस चीज का जवाब मिलना चाहिए।
बिल्कुल सवाल तो यही है, बेसिक सवाल यही है।
नहीं नहीं, देखिए मनीष जी, पहली बात जो शुरू से हम कह रहे हैं और आप भी कह रहे हैं, हमको तय करना पड़ेगा। मैं फिर कह रहा हूं वही बात जो हम सब लोगों के मन में है कि आखिर हम क्रिकेट क्यों खेलना चाहते हैं और किन शर्तों पर खेलना चाहते हैं। सरहद और बीच में आप अंतर नहीं समझते हैं। गला काट दिया जाता है वहां पर, घुमाया जाता है वहां पर, लोग ढूंढते हैं सिर को, उसके बाद भी हम कह रहे हैं। लेकिन उसके पहले भी हमें एबव the party उठकर हम सबको, किसकी सरकार है किसकी सरकार नहीं है इस पर नहीं जाएंगे, जिसकी भी सरकार हो सबको कॉन्फिडेंस में लेके लाइन ऑफ एक्शन तय करे कि पाकिस्तान के साथ हमारा रवैया क्या होगा। यह भी अच्छा नहीं लगता कि गुलाम नबी, वो अपने कौन गायक थे, गुलाम अली, अब वो आए उनको न गाने दिया जाए, ये भी अच्छी बात नहीं है।
गुलाम अली जी, गुलाम अली जी,
लेकिन लाइन ऑफ एक्शन तय होगा तो कल्चरल हो या क्रिकेट हो, सब
नहीं, मेरा एक सवाल इस पे ये उठता है कि जब हमारे सिर काट दिए गए, हमारे पर रोज़ आतंकवाद से हमारे अफसर जवान मर रहे हैं, इसका जवाब हम क्या दे रहे हैं? इसकी क्या हमारी नेशनल पॉलिसी है, क्या रणनीति है? क्या हम कमज़ोर हैं?
वही तो बात तय हो रही है कि लाइन ऑफ एक्शन तय करिए ना।
तो क्या हम कमज़ोर हैं क्या? अगर हम कमज़ोर हैं तो हमें शक्तिशाली बनाइए।
नहीं नहीं, कमजोर है ही नहीं।
तो फिर तो अगर कमज़ोर नहीं तो ताकत को इस्तेमाल करके दिखाइए ना।
जी जी।
और इसको जैसे कीर्ति साहब ने कहा कि they are killing us every day, what are we to do? कब तक हम ये मार खाते रहेंगे भाई?
नहीं, एक बात मैं कहना चाहूंगा कि कीर्ति से भी पूछना चाहूंगा कि ये जो बीसीसीआई के अधिकारी है, क्या इन्होंने गवर्नमेंट से बात नहीं की? ये अगर जो बात की है तो तभी तो आगे बढ़े हैं ये। और दूसरी बात मैं ये भी कहना चाहूँगा कि श्रीनिवासन जी जो हमारे प्रेसिडेंट थे, उन्होंने वोट लेने के लिए पाकिस्तान से वोट लिया और बने प्रेसिडेंट वहाँ आईसीसी के। वो उनको नहीं समझ थी, उनको समझ होनी चाहिए थी कि ये इंडिया पाकिस्तान का मामला है, तो ये समझ उनको होनी चाहिए थी। और जो आप कह रहे हैं नीति, ये हमारी नीति कोई नहीं है, पॉलिसी कोई नहीं है, तो कैसे आप कामयाब हो सकते हैं?
नहीं, लेकिन मदन लाल जी,
और जब देखिए एक और, जब भी आप कभी कुछ करेंगे पाकिस्तान कश्मीर का मुद्दा उठाएगा, आप कभी भी आप देख लेना, आपके कभी भी हालात सुधर नहीं सकते। और 47 से लेके aajtak देख लीजिए, क्या कितने हालात सुधरे हैं, आप बताइए मेरे को।
नहीं लेकिन
नहीं,
मैं तो एज ए लेमैन
कीर्ति भाई,
आपने
नहीं एक मिनट
बात कर रहा हूँ।
मुझसे बात,
कीर्ति जी, एक मिनट,
ये
आपने
उनकी
बीसीसीआई और
मैं
नासमझी
बीसीसीआई और
इनका जवाब दे दूं,
नहीं, एक मिनट,
इसका ये क्या माया जाल है ये?
मैं आपका बता,
एक लाइन, इनकी नासमझी श्रीनिवासन की हो तो क्या हम अपनी समझदारी खो देंगे?
वो इतने देखिए, उनको नहीं पता था इंडिया पाकिस्तान, ये बात कर रहे हैं वो, ये प्रॉब्लम आएगी बाद में अगर वो साइन कर रहे हैं।
हमको नहीं नहीं नहीं, उनकी नासमझी को हम सब लोग तो समझदार बैठे हैं ना।
अब पाकिस्तान क्यों, इंडिया क्यों नहीं खेल, देखिए इंडिया तब खेल रहा है क्योंकि उन्होंने साइन किए हुए हैं, ये उनकी ऑब्लिगेशन है कि
उन्होंने वोट लेने के लिए क्या,
आपने
इंडिया पाकिस्तान।
हम लोग खेलेंगे वो
मुझसे एक प्रश्न पूछा कि क्या इन्होंने सरकार से बात नहीं किया होगा।
जी हाँ,
मैं बड़ी ज़ोर से टेलीविज़न के ऊपर आप देख रहे हैं कि इसका विरोध कर रहा हूँ, प्रेस में भी आ रहा है, सब जगह जा रहा है। यदि इस प्रकार की कोई बात होती तो मुझसे कहा जाता सावधान, इस विषय पर बात न करो। अगर इसके अलावा अन्यथा कोई और बात है तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं इतना ज़रूर अवश्य अवश्य जानता हूँ कि यदि इसमें कुछ क्लैरिटी होती तो मुझसे अवश्य कहा जाता। और इस बात पर मैं शुरू से रहा हूँ। और 2008 के हमले 26/11 के जब हुए थे और जिस समय उस समय कहा गया था और यूपीए की सरकार थी, terror and talks don't go together, तब से लेकर आज तक मैं इस बात पर पूरी तरीके से अडिग हूं। शांति दो देशों के बीच में, अरे दोस्तों के बीच में खेल होते हैं।
तो 2008 से क्या क्रिकेट नहीं खेले पाकिस्तान से हम?
आप नहीं, हम वर्ल्ड कप में खेले हैं, वर्ल्ड कप
तो फिर क्यों
तो उससे पहले
में खेले,
खेले?
सीरीज भी खेले 2012 में,
नहीं नहीं
अभी लास्ट ईयर खेले सर।
2-3 मैचेस, 3-4 matches one day matches भी हुए थे,
नहीं, क्यों खेले,
सीरीज खेले हैं उस
क्यों खेले?
उसके बाद
नहीं, उसके बाद भी है।
समय ये सीरीज खेले थे।
उससे होने ही नहीं दी सर।
देखिए ऐसा है, अब उस समय जो पब्लिक ओपिनियन थी ना, सोशल मीडिया इतना कुछ नहीं, टेलीविजन पे चलता था, हट जाता था।
वही तो मनीष जी कह रहे हैं कि अभी देखिए पब्लिक ओपिनियन इसको
अब
<laughs> थोड़ी
डिसाइड करेगा।
जो इन्होंने कहा कि नेशनल पॉलिसी लोगों से बीच का बात करनी चाहिए, और जिस प्रकार से अभी लोगों के बीच में से गुस्सा आ रहा है इस सीरीज को लेकर कि एक तरफ हमारे जवान मर रहे हैं, उनके सिर काट करके उनके सिरों के साथ फुटबॉल खेला जा रहा है, और हम जाकर के वहां तालियों और दिवाली के बम बजाएंगे, जबकि यहाँ असली बम चलते हैं।
मैं दोबारा कहना चाहता हूँ, सिर काटने के बाद भी उनसे मैच खेल चुके हैं
कपड़ा कोई भी रहा
हमने 2008 के बाद उनके साथ क्रिकेट खेला, 2012 में क्रिकेट खेला, वास्तविकता है उसका कोई नतीजा नहीं निकला।
जी। बिल्कुल।
तो इसलिए अगर हमने कोई नीति अख्तियार की और वो नीति एक रचनात्मक अंजाम पे नहीं पहुंची तो उसको दोहराने की कोई ज़रूरत नहीं है। पर मैं मदन लाल जी की बात से इत्तेफाक रखता हूं कि कीर्ति भाई और जो इतिहास है वो भी ये कहता है कि बगैर सरकार की बातचीत की है या बगैर सरकार के nudge and wink and nods के बगैर ये जो आपके क्रिकेट बोर्ड हैं इतने आगे नहीं बढ़ते। तो इसमें सरकार को अपनी नीति तय करने की जरूरत है।
नहीं क्योंकि इंडिया पाकिस्तान की सीरीज डिसाइड कौन
100% जरूर है वो तो सही
नहीं तो इसका मतलब आपका कहना है जो मैं सदैव कहता रहा हूं कि बीसीसीआई देश के कानून से ऊपर है, वो जो चाहे सो कर सकते हैं।
करता है? गवर्नमेंट करती है।
अब पता नहीं देश के कानून से ऊपर है या सरकार का ट्रायल
ये तो नहीं,
कुछ भी
सर,
बलून है।
भैया, यूनाइटेड
ये तो फिर गवर्नमेंट को मालूम करना
मतलब सवाल ये उठ रहा है कि
बीसीसी,
पड़ेगा।
देश बड़ा कि बीसीसीआई बड़ी?
देखिए BCCI united alliance, united in corruption, alliances for position, as simple as that. जो हारे हैं वो चेयरमैन बन जाते हैं अलग अलग बोर्ड की कमेटीज में। जो एक फैक्शन हार गई, जो हारी हुई फैक्शन है उसने टोटल टॉप पोजीशन ले लिया, जो जीती है वो वहीं की वहीं है।
ये तो सवाल कीर्ति
तो मैं आपको एक चीज बता देता हूं, यहां कुछ नहीं है, ना बाप बड़ा ना मैया।
नहीं, कीर्ति इसमें सवाल ये उठ रहा है क्रिकेट बड़ा कि देश बड़ा, और बीसीसीआई बड़ी कि देश बड़ा?
बीसीसीआई तक ना, बीसीसीआई के लिए ना बाप बड़ा ना मैया, the whole thing is that कि भैया सबसे बड़ा रुपया
बीसीसीआई बड़ी।
मैं पर कीर्ति भाई एक बार कीर्ति जी एक बात बताइए, चलो आईपीएल का तो माया जाल हम सबने देखा है, पर ये भारत पाकिस्तान की सीरीज में भी कोई माया जाल या कुछ इस तरह का चक्कर है? क्योंकि बहुत बड़ा
बहुत बड़ा, बहुत बड़ा माया जाल। देखिए माया जाल क्यों नहीं है, जब सीरीज होगी तो 100, 200, 300 करोड़ का बिजनेस होगा, कुछ उनको मिलेंगे कुछ हमें मिले, you know like ये रोजगार है
रोज का, रोज का, रोज का।
नहीं, लेकिन इस माया जाल में हम देश को थोड़ी दांव पे लगाएंगे,
बिल्कुल, ये कमर्शियल है सारा, एवरीथिंग कमर्शियल।
सही बात है, बिल्कुल सही।
ये माया जाल में देश दांव पे नहीं लगेगा।
मतलब अगर हम पाकिस्तान के साथ श्रीलंका में खेलेंगे तो बीसीसीआई को और पीसीबी को 200-300 करोड़ रुपए का फायदा होगा।
ये मेरे को फिगर नहीं मेरे को मालूम, पर
सर
हाँ मतलब नहीं
डेफिनेटली होगा, डेफिनेटली
मोटा मोटा सर,
200-300 तो नहीं
होगा,
जब
हाँ, लेकिन थोड़ा फायदा तो होता ही है,
500
रशिया और
थोड़ा नहीं
मिलियन,
अमेरिका में जब
बिल्कुल होता ही है, होता ही है,
काफी फायदा।
प्रॉब्लम हुआ था तो
पता होता है।
कुछ
ओलंपिक्स में तो टीम गई नहीं,
$500 मिलियन।
कॉन्टेक्ट भी हुए हैं,
रशिया की टीम पार्टिसिपेट ही नहीं की थी ओलंपिक्स में, और जब अमेरिका की जब टीम
पंजाब क्रिकेट बोर्ड ने तो कुछ
भाई
थी
कॉन्टेक्ट भी कर लिए हैं।
साहब आप सुनिए, रंग भेद नीति के लिए साउथ अफ्रीका से लोगों ने, रोडेशिया था उस समय में, लोगों ने जितनी दुनिया भर के देश थे सबने नाता तोड़ दिया था।
यूएसए में, वो भी पार्टिसिपेट नहीं किए सर वो तो हाँ वो तो था करेक्ट, सही है,
1980 के मॉस्को ओलंपिक्स में वेस्टर्न ब्लॉक नहीं आया था और 84 में लॉस एंजलिस में यहां से नहीं गए थे।
नहीं है, कोई भी नहीं है, लोग भी नहीं गए सर, यहाँ से भी नहीं गए सर, क्योंकि ऐसा होना चाहिए सर।
हाँ
मैं एक चीज बोल रहा हूँ सर, अगर आप कर रहे तो पूरे हर चीज पूरे टाइज कट कर
बिल्कुल,
बिल्कुल एग्री, एग्री।
दिया ना, वीजा ही मत इश्यू करिए। उनके कमेंटेटर्स यहाँ पे सर, एक मिनट Sir, उनके कमेंटेटर्स यहाँ पे आते हैं, उनके
सो we से कि we want to make a policy.
बिल्कुल।
अंपायर आके अंपायरिंग करते हैं सर, उनके आते हर लोग आके तो यहीं करते हैं, तो फिर उन लोग को क्यों आने दे सर? या तो पूरा ही आप बंद कर दिए, या नहीं तो फिर आप बता दीजिए कि ये चीज हो सकती है।
नहीं, ये रास्ता तय करना
अभी
मेरा तो ये मानना है अगर खेलना है तो आप पूरी तरीके से खेलिए, अगर नहीं खेलना है हर
पड़ेगा क्या करना।
नहीं नहीं बंद नहीं नहीं, फिर मैं अजहर की बात को आगे बढ़ाते फिर तो आप बिल्कुल बंद कर दिए।
चीज के टाइज बंद कर दीजिएगा, क्योंकि फिर प्रॉब्लम ही नहीं है, फिर प्रॉब्लम ही नहीं होता ना सर।
वहाँ वीज़ा भी जो टेम्प्रेरी देते हैं रिश्तेदारों को, दोस्तों को भी बंद कर दीजिएगा।
वही तो बोल रहा हूँ सर, सब बंद करे सर,
जो यहाँ से इंडिया से
एक और बात चेतन,
फिर खेलना ही क्यों
पाकिस्तान जाते हैं या पाकिस्तान के जो रिश्तेदार जो यहाँ पर आते हैं टेम्परेरी, वो भी बंद कर दीजिएगा।
एक और बात देखिए, जो मुल्क ये इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और जितने भी मुल्क यहाँ आते थे, हमें कहते थे ये नहीं अच्छा, यहाँ का ये अच्छा नहीं है, आप हाथ फैला रहे आ रहे हैं इधर, हाथ फैलाए हुए हैं,
सर? इधर तो आ रहे सर।
हाँ
लो जी हमें और हमारे वो खुद के जो खिलाड़ी हैं खुद के, वो सारे बाहर बैठे हुए हैं।
सर आज सर हमारे खिलाड़ी हमको कुछ चांस नहीं मिलता सर आजकल,
और आपको मैं ये भी कहना चाहूँगा, ये कहते हैं जी बड़ा उनको सिखाते हैं या ये करते हैं, उनसे बात करते हैं, ये करते हैं, ये कुछ नहीं है। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि बात भी नहीं करते हमारे खिलाड़ियों से वो, हाँ कुछ कुछ बात नहीं करते।
खुद भी बात नहीं सर। और क्योंकि आप देखेंगे नहीं, जब कोच बनता है अपना अपना ट्रेनर लाएगा, अपना मैचर लाएगा, हर एक से
ये सबसे ज्यादा फायदा वो उठा रहे हैं। हाँ,
टोटल अपना लेगा।
परसेंटेज लेगा, हर चीज
हाँ
और एक और है, अपनी बोली बढ़ा देंगे।
अपना लेगा। तो हम हमारे जो प्लेयर्स यहाँ पे जो खेले हुए हैं वो लोग बिल्कुल खेले नहीं, हमने क्रिकेट नहीं खेली, आपने भी खेली, मदन बाजी ने खेली, आपने भी खेली, सबने खेली, तो हम हमारे में कोई शक नहीं है सर।
हाँ हाँ,
आप बताइए तो बाहर के कोई क्या करेगा बाहर तो हम
कल राजीव शुक्ला ने प्राइम टाइम पे कहा है कि सीरीज होंगी, सारा देश ये सोच रहा है कि सीरीज होंगी।
होगी।
आपने आज क्लैरिफाई किया कि सरकार की तरफ से कोई अनुमति नहीं है।
नहीं तो सर ये तो हमें भी मालूम है, हमने भी बोला।
हाँ, लेकिन सारा देश सोच रहा है कि शायद क्रिकेट हो रहा है, क्योंकि उन्होंने सबने सुना टेलीविजन पे।
हाँ
तो आज देश के अंदर बड़ा कंफ्यूजन शुरू हो जाएगा, पर्टिकुलरली आफ्टर this show, कि two people from the ruling party are categorically saying कि गवर्नमेंट is not approved. तो ये राजीव शुक्ला साहब क्या कह गए कल, सबने सुना ये।
अब
विकास स्वरूप ने फॉरेन
देखिए आपने जो
राजीव शुक्ला जी की मित्रता बहुत जगहों पे है,
नहीं
मिनिस्ट्री के प्रवक्ता ने ये बात कही है।
वो थाली के बैंगन है, इधर भी है इधर भी है, तो
आपने जो ना बुकीज के बिजनेस का बहुत नुकसान कर दिया है कह के, है नहीं तो
अब सिक्योरिटी चाहिए मुझे।
नहीं एक और मैं ये है कि क्या कारण है कि आप पॉलिसी क्यों नहीं बना पाए, क्यों नहीं बना पाए, चाहे कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो, क्यों नहीं बना पाए?
नहीं, पॉलिसी बनना चाहिए, इसमें कोई भी हो,
You should be proud of your nation. हाँ भाई हाँ, हम एक पॉलिसी बनाते हैं, हम सब इकट्ठे मिलकर। आप इतने सालों से आप एक पॉलिसी नहीं बना पाए, ये क्या बात है?
नहीं ठीक बात, बिल्कुल सही कह रहे हैं, सही कह रहे हैं मद्दी बात, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
ये तो हमें दुख होता है।
देखिए
देखिए इंटरनेशनली अभी आपने बात की ना, पेरिस में जो हुआ है वो पहले जब हमारे यहाँ होता था तो गुड टेररिज्म और बैड टेररिज्म होता था।
बैड टेररिज्म एग्जैक्टली।
अब पेरिस में हो जाने के बाद ये अमेरिकन तो सबने समझा है कि टेररिज्म एक बहुत बड़ा मुद्दा है, यह ऐसा आतंक है जो जो पूरे विश्व भर के लिए बहुत बड़ा खतरा है।
तभी उन्होंने शुरू किया हमला सीरिया पर,
अब आप देखिए कि उन्होंने हाफिज सईद जैसा आदमी जिसके खिलाफ में हमने 26/11 के हमलों के जितने पुख्ता आपको सबूत चाहिए
ये तो यूनाइटेड नेशन ने कह दिया अभी तो।
सबूत देने थे।
हमने सब दिया है, उसके बावजूद वॉइस सैंपल्स दिए हैं, उसके हमने वीडियो रिकॉर्डिंग्स दिए हैं, फ़ोन के क्या क्या बात फ़ोन पर हुई है वो रिकॉर्डिंग्स हमने उनको दिया है, लेकिन उसके बावजूद वहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ है।
किसी भी इसके ना दो पहलू है। ये वैसे है ये Unpopular, ये है ये अनपॉपुलर बात जो मैं कहने जा रहा हूँ, पर ये भी एक कटु सत्य है कि जब आप 36,000 फुट से किसी के ऊपर बम गिराते हैं और निर्दोष लोग मर जाते हैं तो आप कहते हैं कोलैटरल डैमेज है।
Despite the fact that the Americans put a price on his head.
जब कहीं कोई आके आपके शहर में गोली चलाता है और बेगुनाहों को मारता है तो आप कहते हैं कि आतंकवाद है। तो इसलिए पिछले 15-20 साल में जो मिडिल ईस्ट में हुआ है, जो ऑटोमैन एम्पायर की ज्योग्राफिकल सेटलमेंट थी उसको रीऑर्डर करने की कोशिश की गई है, उसके कारण एक बहुत बड़ा वहां पर उबाल उठा है। और इसीलिए आप देखें कि लाखों लाखों की तादाद में लोग मिडिल ईस्ट छोड़ के यूरोप पहुंचे हैं। तो इसलिए आतंकवाद से लड़ना ज़रूरी है, पर उसके साथ साथ एक राजनीतिक अकोमोडेशन भी आपको करनी पड़ेगी, नहीं तो जिस तरह का माहौल बनता जा रहा है कहीं वो नॉस्ट्रेडामस की जो प्रोफेसी है वो सही ना आ जाए कि भाई थर्ड वर्ल्ड वॉर 27 साल चलेगी।
Third world war तो शुरू हो चुकी है।
शुरू हो चुका,
नहीं नहीं, इसीलिए आतंकवाद से लड़ना जरूरी है, क्रिकेट खेलना मजबूरी नहीं।
स्ट्रॉ पोल कर लें कि क्रिकेट होना चाहिए पाकिस्तान के साथ कि नहीं होना चाहिए। अजहर भाई, आपका क्या मानना है?
सर मेरे हिसाब से अगर
हाँ या ना?
ना बड़ा कठिन सवाल पूछा है।
जैसा माहौल है, जैसा माहौल चल रहा है, मेरे हिसाब से तो नहीं होनी चाहिए। अगर जैसा माहौल आज जो चल रहा है, अगर आप कर रहे हैं तो अगर पूरी चीज़ें बंद कर दी, या तो कोई एक चीज़ मत स्टार्ट करिए, या तो आप हर चीज़ बंद कर दिए, खेल, पिक्चर, उनके एक्टर्स आते हैं, कमेंटेटर्स आते हैं, उनके अंपायर्स भी आते हैं, अंपायर्स भी अंपायरिंग करते हैं इंडिया में, वो सब आते हैं, हमारा कोई नहीं आता।
उनका हमारा कोई नहीं जाता वहाँ।
जतिन
जाके करेगा क्या?
देखो सर, मेरा विचार है पीपल टू पीपल कांटेक्ट चलते रहना चाहिए।
चौहान जी, आपका क्या मानना है?
लोग उनके यहाँ बुरे नहीं है।
क्रिकेट मैच होना चाहिए नहीं होना चाहिए, पीपल टू पीपल समझा,
देखिए एवरीथिंग आ गया, उसमें क्रिकेट भी आ गया, उसमें सब कुछ आ गया। पीपल टू पीपल कांटेक्ट हमेशा चलते रहना चाहिए। गवर्नमेंट में जो राजनीति ठीक है, राजनीति अपनी चल रही है, ठीक है, जो वहाँ पे हो रहा है कि जो भी बॉर्डर पर हो रहा है वो होने दीजिएगा।
राजनीति देश से ऊपर नहीं है।
वो कुछ कर रहे हैं तो हम भी जवाब दें, हम डबल जवाब दें, ट्रिपल जवाब दें, हम कब मना कर रहे हैं, बिल्कुल। लेकिन people to people, because there are good people in Pakistan, there are good people in India, and let these good people meet, let these people meet, और एक संदेश अच्छा जो है दोनों देशों के बीच में जाना चाहिए।
More good people in India sir.
बिल्कुल।
चल साहब, आपका क्या राय है?
मेरी राय ये है कि क्रिकेट खेलें ना खेलें, लेकिन आतंकवाद को अटैक करें। We must have a national policy to fight terrorism. I am sorry that is not adequately clear.
No, but if I understand you correctly, what you're saying is that cricket and terror can go together.
It doesn't matter.
As long as
No, it's not a question of cricket and terror.
It's not
They can't go together. You have to combat the whole of it together.
जैसे अजहरुद्दीन साहब ने कहा सब बंद कर दीजिए,
तो प्यार का वादा 50-50 नहीं चलेगा
ये नहीं चलेगा ना।
ना ना,
बिल्कुल नहीं चलेगा, मैं खुद बोल रहा हूँ 50-50, आधा आधा मत
जो अभी तक पिछले 20 साल से चल रहा है, नहीं
ना।
करिएगा, कुछ भी आधा, या तो पूरा करिए या फिर बिल्कुल पूरा बंद कर दीजिएगा, खत्म खत्म।
पिछले 20 साल से यही चल रहा है ना कि कभी खेले कभी बंद कर दिया, फिर खेले फिर बंद कर दिया, फिर बातचीत हुई फिर चालू कर दिया, फिर बंद कर दिया। भाई इसका एक फैसला करो, देश को, पूरे देश को, हर एक बच्चे को पता होना चाहिए पाकिस्तान से क्रिकेट नहीं खेलते हैं हम, क्योंकि हमारे जवानों के सिर काटते हैं। I will be the happiest man on earth. पर आप यहाँ सिर भी कटवा रहे हैं, उसके बाद भी क्रिकेट खेल रहे हैं, और आज हमसे फिर पूछ रहे हैं क्रिकेट खेलें ना खेलें। अरे भाई, तो भाई जो हमारा सिर काट के गया उसके साथ तो पहले डील करो, फिर मुझसे पूछेगा क्रिकेट खेले ना खेले।
आ बैल मुझे मार।
देखिए, <clears throat> थोड़ा सा जो सवाल है वो पेचीदा है। बात यह है कि इस चीज़ पे निर्भर करता है कि सरकार की अगले 3.5 वर्ष में पाकिस्तान के प्रति नीति क्या होगी। अगर तो सरकार ने ये तय कर लिया है कि हम पाकिस्तान को इंगेज करेंगे, जैसे वाजपेयी साहब ने इंगेज किया, मतलब लाहौर हुआ, उसके बाद उन्होंने आगरा में बुलाया मुशर्रफ साहब को, पार्लियामेंट का अटैक हुआ, उसके बाद इस्लामाबाद गए, डॉक्टर मनमोहन सिंह ने भी इस चीज़ के बावजूद उनको इंगेज किया। अगर तो मोदी साहब ने ये तय कर लिया है कि भाई हाँ हम आतंकवाद के साथ लड़ेंगे पर पाकिस्तान को इंगेज करेंगे, तो फिर ब्रॉड स्पेक्ट्रम कॉन्टैक्ट आपको पूरा खोलना चाहिए। अगर आपने ये तय कर लिया है कि नहीं, जब तक आतंकवाद वहां से प्रोत्साहित नहीं होता रहेगा तब क्रिकेट नहीं खेलनी चाहिए, तो मुझे लगता है कि ये सीरीज तुरंत समाप्त कर देनी चाहिए।
नहीं नहीं नहीं, लेकिन नहीं नहीं, लेकिन हम लोग बहुत
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, इसमें
हाँ,
नहीं नहीं सर, नहीं सर, मेरा इसमें
दो राय हो ही नहीं सकती।
मेरा राय आप देखें।
जरा सा Azad, sorry to interrupt sir, why limit to cricket only? आप cricket क्यों बोल रहे हो?
No I am saying, नहीं, मैं कह रहा हूं,
आप खाली क्रिकेट ही क्रिकेट क्यों बोल रहे हो? हम तो कह रहे हैं सब चीज़ बंद करो, बंद करना है सब चीज़ बंद करो आप पूरी सब चीज़, फिर आप हॉकी भी बंद करो, फुटबॉल भी बंद करो, वॉलीबॉल भी बंद करिएगा, सब कुछ बंद करिएगा।
तो फिर तो कहीं भी नहीं खेलना चाहिए सर, चाहे वो इंडिया में रहो या ऑस्ट्रेलिया में रहो या वर्ल्ड कप रहो, कुछ भी रहो सर, खेलना ही नहीं चाहिए ना सर। आप बोल रहे कि नहीं खेलना तो नहीं खेलना,
अभी हॉकी भी तो खेलें।
हाँ, हॉकी भी करिए, हाँ सब, आप सब गेम बंद
आओगे भी खेल
हम कबड्डी तक खेल रहे हैं उनके साथ।
करिएगा, आप कल्चरल एक्टिविटी भी बंद करिए, सबको स्टॉप एवरीथिंग then.
देखिए साहब, ऐसा है, सुनिए, इतिहास ने अपने आप को दोहराया है जब कभी भी भारत की ओर से पहल हुई है पाकिस्तान के साथ, चाहे वह अटल बिहारी वाजपेयी जी के साथ हुई हो, चाहे वो डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के साथ हुई हो, चाहे मैं ये यहाँ तक कहूँगा कि नरेंद्र मोदी जी के साथ हुई हो। जो ऊफा में बात हुई थी कि हम एक कंपोजिट डायलॉग करेंगे, सब चीज़ पर चलेंगे, और फिर जाकर उन्होंने वहाँ पर अपनी बात को पलटा। जब हम जानते हैं कि इतिहास अपने आप को दोहराएगा, यह बार बार गलतियाँ पाकिस्तान की ओर से होती रहेंगी, तो फिर मैं बिल्कुल मानता हूँ और इस बात के लिए सदैव कहता रहा हूँ कि क्रिकेट ही नहीं, फिर सभी रिश्तों को गंभीरता से बंद करना चाहिए। एक राष्ट्रीय नीति बननी चाहिए जो हम लोगों के बीच में एक कंसेंसस बना है और ये कंसेंसस क्योंकि हम में से बहुत से लोग हैं जो प्रतिनिधि रहे हैं लोगों के और उनकी भावनाओं को सामने रखते हैं, इसलिए इसको देखते हुए मैं नहीं समझता हूं कि किसी प्रकार का भी रिश्ता जब तक कि आतंकवाद नहीं बंद होता हमें पाकिस्तान से रखना चाहिए।
ठीक है, बिल्कुल सही।
देखिए, मैं यहाँ देख रहा हूँ कि अजरुद्दीन साहब भी सांसद रहे हैं, चेतन चौहान साहब भी सांसद रहे हैं, क्रिकेटर के अलावा कीर्ति जी हैं, मनीष जी आप भी सांसद रहे हैं, मैं भी रहा हूँ, शायद मदन लाल जी नहीं रहे हैं और जनरल साहब नहीं रहे।
मैं तो बहुत दूर हूँ वाइफ से।
मदन लाल जी को लेंगे सर नेक्स्ट टाइम सांसद बनाएंगे।
नहीं,
चुनाव लड़े हुए हैं, सांसद बनने की लाइन में थे उम्मीदवार।
मैं ये मानता हूं कि कोई भी चीज राष्ट्र के मसले पर जब आता है तो उसकी क्लियरिटी होनी चाहिए, और यह काम सरकार का होता है, सरकार के साथ प्रत्येक देशवासी का होता है। इसलिए हम सब ने जो मन बनाया है कि क्लियरिटी साफ करना चाहिए, सरकार को एक नीति बनानी चाहिए, पॉलिसी बनानी चाहिए। और इसीलिए मैंने कहा कि हमको आतंकवाद से लड़ना जरूरी है या क्रिकेट खेलना मजबूरी है, यह तय करना पड़ेगा सरकार को। खाली क्रिकेट ही नहीं, चेतन साहब की भावना से मैं कद्र करता हूं, हर चीज पर तय करना पड़ेगा। क्योंकि अगर आपको सबक भी सिखाना है पाकिस्तान को तो खाली क्रिकेट से सबक नहीं सिखा सकते, आपको हर चीज पर लाइन ऑफ एक्शन तय करना पड़ेगा। और इस नाते मैं फिर कहता हूं, जो मैंने शुरुआत में कहा था कि देश बड़ा या क्रिकेट या कल्चरल कोई भी, इसलिए देश से सौदा नहीं हो सकता। हमको समझना पड़ेगा कि मेरा देश सुरक्षित रहेगा, मेरी सरहद सुरक्षित रहेगी, सीमा सुरक्षित रहेगी, सैनिक सुरक्षित रहेंगे तो देश सुरक्षित रहेगा। इसलिए देश को सबसे पहले सबको बिठाकर सबकी भावनाओं का कदर करते हुए एक पॉलिसी तय करना चाहिए।
जी।
देखिए जी, मैं तो ये आपके विचार तो मैंने सुने हैं, पर नीति जो आप बात कर रहे हैं आप, मैं समझता हूँ कि बहुत ज़रूरी है। बाकी जो बात है कि देखिए, या तो सब कुछ बंद कर दिया जाए या क्रिकेट के ऊपर पॉलिटिक्स ना खेली जाए। तो आतंकवाद ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है, मैं ये बात मानता हूँ। पर ये नहीं है कि सारे आ रहे हैं वो उनके, जैसे अजहर ने कहा कबड्डी ये वो सब कुछ गेमें हो रही हैं, बस क्रिकेट जब आती है तो हम कहीं ना कहीं जाकर अपने शुरू कर देते हैं, पॉलिटिक्स शुरू कर देते हैं। या तो देखिए अब किसने डिसीजन लिया श्रीलंका में खेलें, क्यों नहीं हमने फोर्स किया कि हम इंडिया में खेलेंगे अगर सीरीज हो रही है। अब श्रीलंका में क्या करने जा रहे हैं, वहाँ आपको कौन सी सिक्योरिटी देने वाला है कोई वहाँ पे? अगर कल को कुछ हादसा हो जाता है वहाँ पे क्या करोगे आप? ये भी तो बहुत बड़ा मुद्दा है।
इसमें ऑल पार्टी, जितनी भी पार्टियां हैं, राजनीतिक पार्टियां, इन्होंने सब ने मिलकर एक निर्णय लेना चाहिए। इसमें ये नहीं कि बीजेपी वालों ने तुमने तुम्हारे टाइम पे ये हो गया और कांग्रेस वाले तुम्हारे टाइम पे ये हो गया, नहीं, ये we are rubbing one another वो, और जो सच्चाई है उससे हम भाग रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं नहीं,
सच्चाई वो है, उसमें सब ने देश हित में कुछ ऐसे मुद्दे हैं, इश्यूज़ हैं, बहुत गंभीर इश्यूज़ हैं, आतंकवाद उसमें से एक है, सब ने मिलकर उसमें एक निर्णय लेना चाहिए और वो नीति जो बने वो कायम रहे। सरकार किसी की आएगी, सरकारें कहीं जाएंगी, ठीक है, लेकिन वो नीति चलते रहना चाहिए in the interest of the country, ठीक है, वो होना चाहिए।
in interest of nation country
आप कीर्ति जी सारे जितने एमपीज हैं उनको बुलाइए,
नहीं बुलाऊंगा नहीं मैं।
एक क्रॉस पार्टी कंसेंसस बनाइए कि सरकार के ऊपर बाकी राजनीतिक दलों पर ये दबाव बने कि जहां पाकिस्तान की बात आती है वहां सब हम एक स्वर में बात करें, क्योंकि हाँ हम लोगों के अलग अलग विचारात्मक फर्क हैं,
होते होंगे, अलग होगी,
अच्छा, मैं मनीष जी, मैं ये भी कहना चाहूँगा, अगर आप पॉलिसी बनाते हैं, अगर एक ले लेते हैं तो जनता जो है बाहर जो वो बहुत खुश होगी, क्योंकि क्या है कि हम एक कदम चलते हैं,
कंफ्यूजन नहीं रहेगा ना।
जनता को भी मालूम नहीं क्या जाना, कौन सी साइड जाना,
पाकिस्तान 10 कदम पीछे चलता है।
नहीं, मेरे ख्याल से मेरा प्रयास रहेगा सोमवार को मैं अध्यक्ष महोदया को लोकसभा में कहूँगा कि वो अवसर दें और इसमें सभी लोग, जितने भी पार्टी, विभिन्न पार्टियों के लोग वहाँ पर हैं, वहाँ पर उपस्थित होकर एक कंसेंसस बनाएं और देश, सब चीज़ भूल कर देश हित में सोचना आवश्यक है।
वो भी समझ में नहीं आता।
या
100%।
और देश हित में यह भी है कि क्रिकेट को साफ किया जाए,
सो तो है, सो तो है।
नहीं क्रिकेट ही नहीं है, नहीं नहीं हेलो एक मिनट, क्रिकेट ही नहीं है, बहुत सारे खेल हैं।
क्योंकि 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 जैसे आपने कहा क्रिकेट भारत में एक धर्म है।
नहीं नहीं क्रिकेट ही नहीं है, बहुत सारे खेल हैं, क्रिकेट में भी है और दूसरे खेल हैं उनमें भी गड़बड़ है <laughs> काफ़ी में।
देखिए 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 देखिए
और मान सकते मैं ये जरूर बोलूँ कि क्रिकेट में थोड़ा ज़्यादा है, थोड़ा क्रिकेट में ज़्यादा है, क्रिकेट में थोड़ा ज़्यादा है।
आपका इशारा हॉकी इंडिया की तरफ तो नहीं है? आपका इशारा हॉकी इंडिया की तरफ तो नहीं है?
नहीं रेसलिंग अब मैं नाम नहीं लेना चाहता, अच्छा नहीं लगता है कि रहना।
नहीं, आप नहीं ले तो अच्छा है।
नहीं, ये बहुत ज़रूरी है, बड़ा स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेना बहुत ज़रूरी है गवर्नमेंट के जो भी है। हमें खुशी होगी कि अगर आप
नहीं, मुझे पूरा भरोसा है कि यह जो गवर्नमेंट है वो सबको साथ लेकर इस पर एक कॉन्सेंसस बनाएगी और एक नीति तय करेगी। मैं तो भरोसा रखता हूं, होना भी चाहिए।
और जब जवानों की जब कहीं ऐसे सुनने में आता है कि मौत हो गई या कुछ हो गया है, तो हमें बड़ा दुख लगता है।
सिर काट लिए
ये नहीं कि हमें दुख नहीं लगता, हमें बहुत ज़्यादा दुख होता है। अभी हाल ही में अभी एक हाँ कर्नल साहब
एक कर्नल साहब मारे गए अभी
अभी 4
मारे
4-5 दिन पहले।
दिन पहले।
जनरल साहब, वैसे तो <clears throat> हमारी बहुत ही एक प्रोफेशनल और डिसिप्लिन्ड आर्मी है, पर जब इस तरह की खबरें सार्वजनिक होती हैं कि एक तरफ तो पाकिस्तान पे को लेकर सरहद पे टेंशन है और दूसरी तरफ क्रिकेट की बात हो रही है, इसका फौज के मोरल पे क्या इम्पैक्ट पड़ता है?
फौज का एक ही मुद्दा है, वो ये है कि आप इनको सॉर्ट आउट करें, हमें शक्तिशाली बना दें और इनको सॉर्ट आउट करें।
नहीं, अभी आपने कहा था जनरल साहब की टास्क दें।
वही मैं कह रहा हूँ ना, हमें आप टास्क दीजिए कि इनके ये कैंप्स को बर्बाद करना है आपने। आप हमें कहिए कि जैसे कि 71 में इंदिरा गांधी ने मानिक शॉ साहब से कहा था कि बांग्लादेश को लिबरेट कराना है फरवरी में, उन्होंने कहा अभी नहीं हो सकता, मुझे तैयारी का समय दीजिए, मुझे टास्क दे दीजिए आप, जो मुझे सामान ज़रूरी है, जो मुझे ट्रेनिंग ज़रूरी है मैं करूँगा, जब तैयार हो जाऊँगा बांग्लादेश को लिबरेट करा दूंगा। नवंबर में गए, 15-20 दिन में लिबरेट करा दिया।
हाँ, उसके पहले ये भी था कि बारिश में नहीं जाना है, कीचड़ होगा, बारिश होगी, प्रॉब्लम होगी, मूवमेंट होगा।
अगर आप हमें वो बात डिटेल की है, आप हमें टास्क दे दीजिए कि आपको ये टास्क करने हैं, और उसके बाद पूछिए इनसे आर्मी वालों से कि भाई इसको करने के लिए कितना समय चाहिए, वो एनालाइज करके बताएगा कि साहब इतना समय चाहिए, इसके लिए इतना सामान चाहिए, इसके लिए इतनी ट्रेनिंग इशू चाहिए। और उसके बाद अगर नहीं कर पा रहे हैं तो सैक the fellow. वही आपकी इंटेलिजेंस की बात रही। आपसे पूछते हैं कि जी इंटेलिजेंस बताइए उनके कैंप्स कहाँ पर है, कहते जी हमें मालूम नहीं, हमारे पास रिसोर्स नहीं है। अच्छा, आपसे हम आज कह रहे हैं कि आपको कितना समय चाहिए, 30 दिन, 40 दिन, 50 दिन, कि क्या सामान चाहिए, आप बताइए हमें ये इनके कहाँ हैं कैंप्स, किस तरह से इनको अटैक करना है, किस तरह। तो अगर फिर भी वो नहीं करते तो have find a new man to do it. इसके लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है कि आपको एक ह्यूमन इंटेलिजेंस एलिमेंट चाहिए, इसमें आपको इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस सिस्टम्स चाहिए, इसमें आपको फोटोग्राफिक इंटेलिजेंस सिस्टम्स चाहिए। तो ये सब चीज़ें अगर आप देते हैं और करते हैं तो अवश्य इसकी रणनीति बड़ी अच्छी बन सकती है। हम ये कह दें कि
और उसके बाद फिर उसके बाद हम सोच सकते हैं क्रिकेट खेलना है कि नहीं खेलना।
अब क्रिकेट खेले ना खेले वो आप लोग डिसाइड कर लें, लेकिन मेरा जो कहना है
नहीं, वापस मैं क्रिकेट पे आता हूँ। नहीं, वापस मैं
नहीं, मैं समझ गया।
जी,
जनरल साहब, वापस मैं क्रिकेट पे आता हूँ। क्या पाकिस्तान में सचिन तेंदुलकर के फ़ैन नहीं है? क्या अजहरुद्दीन के फ़ैन नहीं है? भयंकर रूप से फ़ैन है। That is the reason I am saying ये पीपल टू पीपल कांटेक्ट ये आप बंद मत करिए।
चेतन जी फैन
नहीं, क्वेश्चन फैन
पीपल करिए।
जरूर होंगे पर बात नहीं करते हो कभी भी।
का नहीं है।
देखिए, नहीं ऐसा नहीं है। देखिए, फ़ैन होना भी बहुत बड़ी चीज़ होती है और जो फ़ैन होता है वो
ना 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 ना, क्वेश्चन फैन का नहीं है, क्वेश्चन फैन का
इमरान
बहुत,
है नहीं,
खान के बहुत फैन है हिंदुस्तान में,
इमरान खान के फ़ैन हमारे यहाँ पर हैं।
हम आते रहते हैं
फैंस का मतलब नहीं है।
आते भी रहते हैं, पर यह सवाल मुल्क का है, सवाल मुल्क का है।
इंडिविजुअल नेशन की बात करिए, इंडिविजुअल की बात नहीं कीजिए। टॉक अबाउट the nation.
नहीं नहीं, we are talking about the nation, हम उसके बारे में ही तो बात कर रहे हैं, हम इंडिविजुअल कभी बात नहीं करते।
चलिए
लेकिन
चले
चलें फिर हम
आपकी भावना जो है वो तब हो जब आतंकवाद बंद हो।
तो आतंकवाद और क्रिकेट साथ साथ नहीं चल सकता, क्या इस चर्चा का ये निष्कर्ष निकल सकता है कि नहीं?
बिल्कुल निकल सकता, बिल्कुल निकल सकता,
बिल्कुल बिल्कुल, ये तो सब सहमत होंगे।
चलो
निकल चुका है। Okay, thank you.
और आतंकवाद को ख़त्म करें।
धन्यवाद।
<laughs>